JUST KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। मैं आशा। तो चलिए आज हम मिलके बनाएंगे बहुत ही कम समय में बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार सूजी का हलवा।
सूजी का हलवा तो अक्सर सभी के घरों में बनता है, लेकिन इस ट्रिक से अगर आप एक बार हलवा बनाएंगे तो आपका हलवा बहुत ही स्वादिष्ट और मज़ेदार बनेगा। तो चलिए कुकिंग शुरू करते हैं और आज मिलके बनाते हैं सूजी का खिला खिला और एकदम दानेदार हलवा।
ये हलवा इतना सॉफ्ट होता है कि ये मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो हलवा बनाने के लिए यहाँ गैस पर एक पैन हम रख दिए हैं। इस पैन में हम तीन चम्मच भर के देसी घी ऐड करेंगे। तो इस हलवा को हम पैन में बना रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो हलवा कढ़ाई में बनाएं। अब एक कटोरी यहाँ पर हम सूजी लिए हैं जो कि वजन में हंड्रेड ग्राम है। मेजरमेंट अगर सही रखेंगे तो आपका हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा। घी पिघल गया है, अब इसमें हम सूजी ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और चलाते हुए बहुत अच्छी तरह से हम सूजी को भुनेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी बहुत अच्छी तरह से भुन गई है। अब गैस पर एक दूसरी कढ़ाई हम रखेंगे। अब इस कढ़ाई में जितना हम सूजी लिए थे उसका चार गुना हम पानी ऐड करेंगे। जितना हम सूजी लिए थे अब यहाँ पर हम उतना ही यहाँ पर चीनी ऐड करेंगे। तो सूजी का चार गुना हम यहाँ पर पानी लिए हैं और जितना सूजी था उतना ही इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। चीनी को अच्छी तरह से हम पिघलने देंगे। साथ ही इसमें हम कुछ केसर के धागे ऐड करेंगे। तो अब केसर के धागे यहाँ पर पूरी तरह से ऑप्शनल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी बहुत अच्छी तरह से पिघल गई है। अब इसमें भुना हुआ सूजी हम ऐड कर देंगे। अब इसको चलाते हुए हम पकाएंगे और इसी स्टेज पर इसमें हम एक तिहाई चम्मच इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। हलवा में इलायची का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है, तो इलायची पाउडर ज़रूर डालें, इसको स्किप ना करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पर कुछ मिक्स थोड़ा सा ड्राई फ्रूट है जिसको कि हम एक चम्मच घी डाल के हल्का सा भून लिए थे। तो अब इसी समय यहाँ पर हम इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर देंगे और इस ड्राई फ्रूट डालने के बाद में हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और चलाते हुए हम हलवा को पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हलवा अब ठीक होने लगा है। इसको लगातार चलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं अब ये हलवा ठीक होने लगा है। ऐसे ही इसका सारा पानी हम सुखा लेंगे और अब ऊपर से एक चम्मच घी यहाँ पर हम और ऐड करेंगे। तो अब ये हलवा बन के तैयार है। इस तरह से अगर हलवा बनाएंगे तो आपका हलवा बहुत ही सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनेगा। तो हलवा बन के तैयार है। अब इसको एक एक सर्विंग बोल में हम निकाल लेंगे। ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट बचा कर हम रखे थे वो डाल देंगे। सूजी का हलवा तो सभी बना लेते हैं, बनाना आसान भी होता है, लेकिन इस ट्रिक से अगर हलवा बनाएंगे तो आपका हलवा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ बनेगा। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करें। उम्मीद है आपको और आपके घर में सबको बहुत पसंद आने वाला है।
चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, खूब सारा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में इस तरह की एक नई रेसिपी के साथ।